Hello, praise the Lord, God's morning again. एक और बार दिल की गहराई से मैं हमेशा आपका दिल की गहराई से स्वागत करता हूँ। ये मेरा डायलॉग नहीं है और मेरे लिए आनंद की बात है that we should sit together और हमें एक साथ बैठना चाहिए, एक साथ बात करनी चाहिए और मैं वो पूरी कोशिश करता हूँ। कभी कभी ये डेली प्रोग्राम रिकॉर्ड करना भारी हो जाता है और स्ट्रेसफुल भी हो जाता है, अरे यार ये करना है यार, पर मुझे प्रोत्साहन मिलता है आपके द्वारा। आप वीडियो देख रहे हैं, देखते हैं, पता है इस प्रोग्राम को देखने वाले वो लोग हैं जो वाकई में परमेश्वर के वचन के साथ संगति करना चाहते हैं, जो पढ़ते हैं बाइबल, और वो वही लोग हैं। ये वो वीडियो नहीं है जो हर कोई देखे और कहे ओ अच्छा ऐसा हो गया, ओ अच्छा ऐसा हो गया, लेकिन ये वो लोग हैं जो परमेश्वर के वचन के खोजी और परमेश्वर के वचन के साथ संगति करने वाले हैं। मैंने आपको पहले भी कहा था, तरीका कोई भी हो, चाहे आप व्यक्तिगत बाइबल पढ़ते हो, संगति करते हो, तो वो काफ़ी है आपके लिए। अगर आप किसी और प्रभु के सेवक के द्वारा किसी तरह से आप संगति कर रहे हैं, या कोई पुस्तक जो कि डेली डिवोशंस की पुस्तक है या कोई भी, पर अगर आप कर रहे हैं वो काफ़ी है। जो भी लोग कर रहे हैं, जो नहीं कर रहे हैं, मेरा ये प्रोग्राम शुरू करने के पीछे उद्देश्य भी यही था कि कम से कम दस मिनट हम प्रभु के साथ बिताएं। कुछ अध्याय बड़े होते हैं तो समय लग जाता है, लेकिन कोशिश करेंगे कि हम समय पर समाप्त करें दस मिनट के अंदर। वैसे प्रोग्राम का नाम तो ten minute with the Lord है, लेकिन ये टेन, टेन मिनट खोजियों के लिए काफ़ी नहीं है। आइए शुरुआत करते हैं। आज हम पढ़ेंगे अगेन आमोस की पुस्तक और उसका सातवां अध्याय। यहाँ पर जो घटनाएं घट रही हैं उन घटनाओं को थोड़ा सा आ, मैं उर्दू शब्द बोलना चाहता था, गलती ना हो इसलिए चुप हो गया। सो थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे, गहराई से देखेंगे। आमोस की पुस्तक उसका सातवां अध्याय और विनाश के तीन दर्शन, तीन दर्शनों में एक है टिड्डियां, दूसरा है आग और तीसरा है साहुल। और आमोस और अमस्या, उन दोनों के बारे में भी इसमें बात हो रही है। आइए पढ़ते हैं सातवें अध्याय को पहले वचन से। परमेश्वर यहोवा ने मुझे यह दिखाया और मैं क्या देखता हूं कि उसने पिछली घास के उगने के आरंभ में टिड्डियां उत्पन्न की और वह राजा की कटनी के बाद की पिछली घास थी। जब वे घास खा चुकी तब मैंने कहा, हे परमेश्वर यहोवा क्षमा कर, नहीं तो याकूब कैसे स्थिर रह सकेगा, वह कितना निर्बल है। इसके विषय में यहोवा पछताया और उसने कहा, ऐसी बात अब ना होगी।
सोचिए थोड़ा सा, क्या कोई भी इस बात को स्वीकार करेगा क्या? यहां पर क्या कहा जा रहा है? यहोवा पछताया, यहोवा को बताया और यहोवा ये बात सोचकर पछताया। उत्पत्ति की पुस्तक में छठे अध्याय में स्वयं परमेश्वर ने कहा कि मैं मनुष्य को बनाकर पछताता हूं। और अब यहां पर परमेश्वर ने जो टिड्डियों की ये जो समस्या लोगों के लिए खड़े कर दी है, उसके लिए क्या कहा है? यहोवा पछताया। परमेश्वर दुख देके पछताता है। ठीक वैसे ही जैसे एक पिता और माँ अपने बच्चे को पीट कर या उसे गुस्सा करके पछताती है, मेरा बच्चा है तू, बेटा मैं मारना नहीं चाहती, पीटना नहीं चाहती, पर मैं तुझे सही रास्ते पे देखना चाहती हूँ। यहोवा परमेश्वर अपने बच्चों के लिए पछता रहा है बिकॉज ऑफ हिज लव, उसके प्यार के कारण। पर वो न्यायी भी है, अन्याय नहीं करेगा। आगे पढ़ूंगा, मेरे ख्याल से आप समझते हैं। चौथे पद में लिखा है आग के बारे में, परमेश्वर यहोवा ने मुझे यह दिखाया और क्या देखता हूं कि परमेश्वर यहोवा ने आग के द्वारा मुकदमा लड़ने को पुकारा और उस आग से महासागर सूख गया और देश भी भस्म होने लगा। तब मैंने कहा, हे परमेश्वर यहोवा रुक जा, नहीं तो याकूब कैसे स्थिर रह सकेगा, वह कैसा निर्बल है। इसके विषय में भी यहोवा पछताया और यहोवा परमेश्वर ने कहा, ऐसी बात फिर ना होगी। हालांकि ये दर्शन है, हो नहीं रहा है ऐसा, बट क्या खूबसूरत बात है, यहोवा दुख देने से पछता रहा है। अभी तक तो ये दर्शन है। उसके बाद सात पद में उसने मुझे यह भी दिखाया, मैंने देखा कि प्रभु साहुल लगाकर बनाई हुई किसी दीवार पर खड़ा है और उसके हाथ में साहुल है। यहोवा ने मुझसे कहा, हे आमोस, तुझे क्या देख पड़ता है? मैंने कहा, एक साहुल। तब परमेश्वर ने कहा, देख, मैं अपनी प्रजा इज़राइल के बीच में साहुल लगाऊंगा, मैं अब उसको न छोड़ूंगा। इसहाक के ऊंचे स्थान उजाड़ और इज़राइल के पवित्र स्थान सुनसान हो जाएंगे और मैं यारोबाम के घराने पर तलवार खिंची हुई चढ़ाई करूंगा। अब इस बात को समझें, साउल क्या है? मेरी समझ में, मुझे मालूम नहीं आपके प्रांत में इसे क्या कहते हैं, अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग बात है। ये साउल एक तरह का औजार है और मान लीजिए अगर आपने ध्यान दिया हो तो एक मेसन यानी कि मकान बनाने वाला, मिस्त्री, दीवार बनाने वाला, जब वो दीवार बनाता है तो दीवार की सिधाई को और उसकी जो, जो दीवार की जब ईंट के ईंट के साथ चढ़ती जाती है तो उसको बांध कर उसमें जब एक डोरा बांधा जाता है उस डोरे से नापा जाता है। और कई कई जगह ये जो है, ये लेवलर है, इंग्लिश में एक शब्द कहता है लेवलर, लेवल में लाने के लिए। आप देखते होंगे कि एक जो है डंडा है, उसके बीच में एक वाटर, पानी से भरा हुआ एक बुलबुले के साथ एक ऐसा यंत्र लगा होता है कि अगर टेढ़ा मेढ़ा है, आगे पीछे है, तो वो उसे लेवल करते हैं, है ना, लेवल में लाने के लिए कि हाँ ये वाकई में लेवल है, आ, सही जगह पर है। वही साउल की बात यहाँ की जा रही है कि मैं सबको सिधाई से सही तरीके से करूंगा। That's what it's is meaning Saul. और आप शायद इसे अलग अलग रीति से कहते हो, इंग्लिश में इसे लेवलर भी कहा जाता है। तो दीवार बनाने के लिए खासतौर से उसका इस्तेमाल किया जाता है, और हमारे यहाँ भी साउल ही कहा जाता है, लेकिन कई और जगह पर कुछ और भी शब्द हो सकते हैं इसके लिए। आमोस और अमस्या। तब बेतेल के याजक अमस्या ने इज़राइल के राजा यारोबाम के पास कहला भेजा, आमोस ने इज़राइल के घराने के बीच में तुझसे राजद्रोह की गोष्ठी की है, उसके सारे वचनों को देश नहीं सह सकता, क्योंकि आमोस यों कहता है, यारोबाम तलवार से मारा जाएगा और इज़राइल अपनी भूमि पर से निश्चय बंधुआई में जाएगा। तब अमस्या ने आमोस से कहा, हे दर्शी, यहां से निकलकर यहूदा देश को भाग जा और वहीं रोटी खाया कर और वहीं भविष्यवाणी किया कर। देखो, आमोस ने जो भविष्यवाणी की है परमेश्वर से लेकर, जैसा मैंने एक दो दिन पहले भी आपसे कहा था, यदि किसी से सीधी बात और उसकी कमी उसको गिना दी जाए तो वो आसानी से स्वीकार नहीं की जा सकती। आमोस ने सीधा परमेश्वर से लिया हुआ संदेश यहाँ पर आकर बता दिया है और लोग उसे स्वीकार नहीं कर रहे क्योंकि कठिन है, कठोर है, और बोले कि शायद ये पगला गया है और शायद ये सच भी तो नहीं कह रहा, लोगों को समझ नहीं आ रहा। आज आपके लिए और मेरे लिए आसान है बाइबल पढ़कर इसे बात को विश्वास करना, और क्योंकि ये दूसरों पर घटा। सोचो कि अगर इस समय कोई भविष्यवाणी कर रहा होता और ये कह रहा होता कि तुम्हारे जीवन में ये विपत्ति आएगी, तुम्हारे साथ ये होने वाला, तुम्हारे साथ ये होने वाला है, तो क्या आपके लिए भी मुश्किल होता या आसान होता उसे स्वीकार करना? थिंक अबाउट योरसेल्फ, तब आपको पता चल जाएगा कि ये घटनाएं कितनी गंभीर रही होंगी। इसलिए लोगों के लिए भी आसान नहीं था। जब पास्टर्स, जब चर्च में सीधे तौर पर आपसे बात करते हो, अभी तो क्या है, कान में, कान की खुजली के अनुसार बात करते हैं, भाई बहन ये वो। हमारी कलीसिया में मैं एक भाई को हमेशा बार बार बोलता हूँ कि तुम अपनी अभिलाषाओं में पढ़कर अपने काम को और अपने दायरे को नहीं बढ़ा रहे हो। It is your mistake. Why don't you start, why don't you step up? आप शुरुआत क्यों नहीं करते, आगे क्यों नहीं बढ़ते? वो नहीं बढ़ना चाहता, पर मैं बार बार उसे प्रेरित करता हूँ और अब कुछ अच्छी बातें उसके जीवन में देख के मुझे खुशी होती है। पर कुछ लोग हैं हमेशा वैसे ही पड़े रहते हैं। The same way if you don't step up you can't get this. आपको उसको, आपको प्राप्त होगा ही नहीं। आगे बढ़ना ज़रूरी है, विश्वास का कदम उठाना ज़रूरी है। आप कहते हो विश्वास से सब कुछ हो सकता है, you say this but you don't behave like that. आप उसकी तरह से करते नहीं हो। देन वेल, आगे पढ़ूंगा।
बारह पद में लिखा है, तब अमस्या ने आमोस से कहा, हे दर्शी, यहाँ से निकलकर यहूदा देश में भाग जा और वहीं रोटी खाया कर और वहीं भविष्यवाणी किया कर, परंतु बेतेल में फिर कभी भविष्यवाणी न करना, क्योंकि यह राजा का पवित्र स्थान और राजनगर है। आमोस ने उत्तर देकर अमस्या से कहा, मैं न तो भविष्यद्वक्ता था और न भविष्यद्वक्ता का बेटा, मैं तो गाय बैल का चरवाहा और गूलर के वृक्षों को वृक्षों का छाटने वाला था, और यहोवा ने मुझे भेड़ बकरियों के पीछे पीछे फिरने से बुलाकर कहा, जा मेरी प्रजा इज़राइल से भविष्यवाणी कर। इसलिए अब तू यहोवा का वचन सुन। तू कहता है, इज़राइल के विरुद्ध भविष्यवाणी मत कर और इसहाक के घराने के विरुद्ध बार बार वचन मत सुना। इस कारण यहोवा यूं कहता है, तेरी स्त्री नगर में वैश्या हो जाएगी और तेरे बेटे बेटियां तलवार से मारी जाएंगी और तेरी भूमि डोरी डालकर बांट ली जाएगी और तू आप अशुद्ध देश में मरेगा और इज़राइल अपनी भूमि पर से निश्चय बंधुआई में जाएगा। वाह, सोचो इस सजा का कारण, क्योंकि अमस्या भी सुनना नहीं चाहता था। अमस्या भी एक इज़राइली था और जो भी संदेश था वो इज़राइल के लिए था, इज़राइलियों के लिए था। उन्होंने सुनने से इनकार किया और राजा ने उसे भेजा है। राजा की वो बात, राजा को जो बात पसंद नहीं होगी उसके बारे में बात हुई है और वो यहाँ पर कर दी गई है। और सोचो कि क्या हुआ, क्या कहा, तेरी स्त्री नगर में वैश्या होकर घूमेगी, कोई भी पुरुष इसे बर्दाश्त करेगा कि आप सिर्फ पढ़कर आगे निकल जाएंगे? मेरे प्रियो, आप इसे पढ़कर थोड़ा एक्नॉलेज कीजिए अमस्या के साथ क्या हो रहा है। नोटिस करो इस बात को, अमस्या के साथ क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है। फिर से पढ़ो इस बात को, लिखा है यहां पर, इसलिए सोलह पद में, हाँ, चैप्टर सेवन वर्स सिक्सटीन, इसलिए अब तू यहोवा का वचन सुन, इज़राइल के विरुद्ध भविष्यवाणी मत कर, तू ये कहता है, और इसहाक के घराने के विरुद्ध बार बार वचन मत सुना। इस कारण यहोवा यो कहता है, तेरी स्त्री नगर में वैश्या हो जाएगी और तेरे बेटे बेटियां तलवार से मारी जाएंगी। जब यहां पर अमस्या ने आमोस को भविष्यवाणी करने से, परमेश्वर की बात को लोगों को बताने से मना किया, तो उसको बुलाकर बोला हुआ, भाई साहब आना मेरे साथ, कोने कोपचे में अपन बात करेंगे और मुझे ना आपको एक बात बतानी है। देखो यार, अगर आप ऐसे करोगे ना तो भैया बात मामला बिगड़ सकता है, हम आपको पकड़कर जेल में डलवा सकते हैं, हम आपको मार सकते हैं, हम आपको तकलीफ दे सकते हैं, बात सुन लो हमारी। ऐसे बात की होगी क्या उसने? कोने में समझाया होगा क्या? नहीं, उसे ना समझाया ना कुछ और बात की, परंतु उसे डांटा होगा।
उसे डांटा होगा। अगर आपको किसी काम के लिए किसी को मना करना है तो आप क्या करेंगे? ज़्यादातर अमूमन होता यही है, गुस्से से या अपनी ताकत दिखाते हुए, अपना अधिकार दिखाते हुए चला ऐसे डांटने वाला व्यवहार होता है। कितने जो बैठकर प्यार से बैठकर समझाते हैं। ये कोई इंग्लिश मूवी नहीं चल रही है जहां पर हीरो हीरोइन बड़े अच्छे से डायलॉग डिलीवरी कर रहे हों, बैठ के बात करते हों। मूवी नहीं है, it's a reality. Because Amos उन सब के बारे में बात कर रहा था। पर जो परमेश्वर की बात नहीं सुनते उनका क्या? यही होता है। आइए धन्यवाद की प्रार्थना करें कि आप और हम उन दिनों में नहीं थे, क्योंकि एक ही जीवन है और एक ही मृत्यु है। आपको और मुझे जो जीवन मिला है ऐसे समय में नहीं मिला। धन्यवाद। आज का समय है कि हम पवित्र शास्त्र बाइबल पढ़ सकते हैं और शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं और ऐसे ऐसे घृणित कामों से और ऐसे पापों से और ऐसे न्याय से बच सकते हैं। और इस न्याय का प्रचार कीजिए, क्योंकि ये न्याय प्रभु यहोवा ने दिया है। धन्य तू, धन्य तेरा राज्य। और प्रभु धन्यवाद इस युग में और इस समय में हमें जन्म देने के लिए। और प्रभु हम अपने जन्म से तेरी महिमा, तेरी स्तुति करने वाले हों, तेरी योजनाओं को पूरी करने वाले हों। तूने जो हमें समझ और बुद्धि दी उसके लिए शुक्रिया। आज की ज़िंदगी तेरे हाथों में प्रभु, गलत बातें हमसे दूर रहें और प्रभु हम सदैव तेरा स्मरण रखें। मेरे भाई बहन को, उनके परिवार को मैं तेरे हाथों में सौंपता हूँ जो संगति करते हैं, और प्रभु उनके परिवार को मैं तेरे हाथों में सौंपता हूँ। प्रभु उनको तू स्मरण रख और उनके लिए भलाई के द्वार रख। प्रभु जैसा मत्स्य के साथ हुआ उसके अविश्वास के कारण और उसके राजा के साथ जो प्रभु उनके अविश्वास के कारण और तेरे वचन को ना सुनने के कारण प्रभु ऐसा ना हमसे ना हमारे हमारे लोगों से कर प्रभु, क्योंकि तूने प्रभु हमें बचा लिया है और अनंत महिमा के लिए रखा है। धन्यवाद, तूने हम पर इस अपार कृपा को किया। मसीह यीशु के नाम से दुआ में मांगता हूँ, आमीन। Amen. This is the word of God and this is the promise of God. ये परमेश्वर की वाचा है और ये वाचा आपको और मुझे अनंत काल के लिए प्रेरित करती है। Amen. Be blessed in Christ. फिर मुलाकात होगी, प्रभु की स्तुति एक साथ होगी। जय मसीह की।
इस खूबसूरत दुनिया के अलग अलग चेहरे, कोने कोने के चेहरे, इस देश के चेहरे, उस देश के चेहरे, चेहरा कोई भी हो, लेकिन उस पर मुस्कुराहट सिर्फ yashu mashi के नाम के कारण ही होती है।